अब मेरी तक्वियत है ठीक और अब मुझे आरा मिल चुका है जुखाम से अपकी अभी राहत नहीं मिली है राहत दो तीन दीन में मिलेगी मुझे और आप लोग वोट डालाएं क्या हम तो जी वोट डाल के फ्री हो गए आपने किसकी वोट डाली है दिखाँ आपका वोट का निशान निशान तो कभी न मिटए है नकली वोट डालाएं फिरता है न तो साल साल तहीं नहीं है मुझा अब में नुच्छाल करते हैं और पूद्वा देखे पिरते हो प्री हमने सोचा अभी आज हम कुछ स्पेचल करते हैं मेरे को भी मीठा खाने की आग लगी है और विकास जी को भी मीठा खाने है तो हमने सोचा आज हम गोड़े का हलवा बनाते हैं और देखिये मैं कैसे गोड़े का हलवा बनाती है और आप लोग भी बना की बनाना ट्राइ करना और विकास जी में मेरा साथ देंगे अब विगाइज हम किचन में जा पे हैं इसको हमने कस लिया है एक इगोड़े का बनाएंगे आज तो अगर अच्छा लगा तो और हम कल बनाएंगे ठीक है मुझे तो बाती अच्छा लगता है विकाश जी को देखते हैं अच्छा लगेगा थी इनी के लिए बनारी इनको मीठा खाने की आग लगी थी आग आप इसमें कडाएं में डाल दूँगी में और इसको थोड़े देर बूंद लोगा है आपने बड़े भी ची में डाल रखे हैं कि यह उसी ने पापड़ी खालो ऐसे कि जादा गी नहीं पड़ता इसमें क्यों कि जादा गी डाल दे टेना पराजाता है एक चंडी है इसमें एक चंडी है इसमाई इस से ज़्यादा बहुत ज़्यादा जी होता है वारियर वैसे ही छोड़ता है बात में आप सम भी वोट डालाओं वाके डालाएं उन्हें कुछ बचे हुए है तो अब इसको रहेंगे उठ जाओ और अपना अपना मत देखे आओं क्योंकि एक एक वोट से बनता है विजीता क्यान से अंप घचे हैं तो कर देखे है यह बोगा लोगा आफ जो काम कि जाता है अला बेरान केप जाता नाकम भूल्जाता है जुबंद के अखोई इस बथे चिंगी के राइगे कि अब तब जाय है है जो दो गई करें आधि कि गृए है तुर आधा भाई प्रभाल में जाधा खार तो कम खार बैंगे कों शाहर पार में ची में डाजे मारे तक हारा कथी नीड तक हुआ है प्रतीनी शुद्गर के मरीज बले इतना निफ्ठाखा अच्छ रेखर शोग अज़ियो आर्दाम्बग थोलूड़ है कि अच्छ वे अच्छ अच्छ इस लिए लावा ये पक़ जाओए ये में खोवा जिसा टेस्ट की दोगा कितना ताइब लगेगा पाँ मिनट ताइब तर्ड दिया अब काम जी तो गश्थी होगी है ना अब का मोन वट तूट गया खेग तो पाँ मिनट ताइब तर्ड रहेंगे आप न लगवा दिये थाले करवा दिये यह गलती आपकी है अब यह सही पकाई ओड़ा जाइच हलवा बनके रेडी हो गया है एक नारील का एक गोड़े का यह इतना सालवा बना है अब यह तो इसको गरम-गरम खालो दूद के साथ जिसके सर में दड़ दोता हो वो भी डेली थोड़ा सा खा सकते है या फिर इसकी ठंडा होने पर बर्फी भी बन जाएंगे चाहें इसकी बर्फी काट लेना सुबह एक दूद का गलाफ एक इसकी बर्फी इससे सर में भी कुल रात मिलती है सरदर दिनी रहता है ठीक है गाइच यह गोड़े की रहसे की ती जो मैंने आप लोगों के शाथ शेयर की एक बर आप भी जरूर करना बना के जरूर खाना और आपको भी आपको बहुत अच्छा लगेगा चैनल को शेयर करना सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करन मिलते हैं नेक्स्ट लग में तब तक के लिए बाबाई टाटा आप और आपकी प्रिवार खुश रहे खुश हाल रहे